नेक्स वीकर अम्मौल खलेजी चैनला बदल में तरह अधिक शमोद है मैं महामुहीम राश्टर पतीजिय के अभीभाशन के धन्यवाद प्रस्तां में बोलनी के लिए खड़ा हूँ अधिक समूद है महामुहीम राश्टर पतीजिय ने बहुत ही अच्छी बात अपने अभी structure से बनता है राष्टर बनता है उसके देशवासियों से इंसानों से और उनके दिलों में पनवते देशभक्ति के जजबे से और इन देशवासियों की परिस्टी क्या है हर देशवासी चाहता है अद्रक्षमोद है कि वो एक धैमुक्त वातावरण में अपना जीवन व्यतीत करें लेकिन मेरे चुनाक शेतर में ऐसी परिसिती नहीं है वाइल नैशनल वाइल लाइफ सर्वे का अगर हम रिपोर्ट देखे ते उसका अनिस्वार मेरे चुनाक शेतर में चार सो से पांसो लेपर्ड का अधिवास है और मेरे चुनाक शेतर में दिन में थ्री फेज है और अभी जुन्र फॉरस्ट विभाग ने महाराष्ट सरकार को एक प्रस्ता भेजाए जो इकलोता सुलीशन है वो लेपर्ड रिप्रड़क्शन कंट्रोल का सुलीशन है और इसके लिए में नियमित तरीके से मंत्राले से भी गुजारिश कर रहा हूं और मेरी ये गुजा ही सरानी है लेकिन मेरे चुनाक शेतर में अध्यक्ष मौद है देड़ से दो लाक लोग ऐसे है वो रहते तो पक्के घरों में है लेकिन उनके घर अन अथोराइज करार दिये जा रहा है और वजह है दिगी एमिनेशन डेपो की वज़े से लगा हुआ रेड जोन महामईन र इफेंस एट फॉलो हो रहा है जिसके तहट रेड जोन की मर्यादा दो हजार याड सुनिश्चित की गई है लेकिन 1970 का जो स्टेक रेगुलिशन है स्टोरेज टेकनिकल एक्स्प्लोजिव कमिटी का जो रेगुलिशन है यूनाइटे नेशन का वो हमारे दिश ने अडॉप किया जिसके अनुसार 200-500 मीटर ही रेड जोन की मर्यादा होनी चाहिए तो जब हम कानोनों के सुधार की बात करते है तो मेरी अडॉप कानोन हम आडॉप किया है उस पे अमल किया जाए. और पांसू मिटर के आगे ये रेड जोन की मर्यादा से देश वासी ओं को रहत दी च महाराष्टर पतीज ने अपने अभिवाशन में अग्रिकल्चर एक्सपोर्ट की बात की और विक्सिद भारत के जो चार्स तंब हैं उन्होंने उन्होंने उसमें उन्होंने किसानों का जिक्र भी किया लेकिन वास्तविक्ता ये है अध्यक्ष मोद है पिछले 35-40 दिनों से अनियन के एक्सपोर्ट पर पाबंदी लग चुकी है और अनियन एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगनी की वज़े से प्याज की निर्यात पर पाबंदी लगनी की वज़े से मेरे महराष्टर के प्याज उत्पादक किसानों का दो हजार करोड रुपयों का नुक्सान हुआ ह और इस पाबंदी की वज़े से भला हो रहा है पाकिस्तान के किसानों का क्योंकि मिडल इस्ट का मार्केट हो ये पूरा पाकिस्तान अनियन ग्रोर फार्मर्स के हाथ में चला गया है और पाकिस्तान के किसानों को उनके प्यास का दाम मिल रहा है लेकिन मेरे किसान को अपना प पे महामई वराष्टरपती जिने किसानों की आई दुगनी होने की बात की अध्यक्षे मोदय मैं कुछ आंकड़े बताना चाहता हूं कि 2013 में डियेपी की एक बैक थी उसकी कीमत थी 560 रुपए दो हजार चौबीस में डियेपी की बैक की कीमत है 1100 रुपए जो लागत की मज दूरी जाती है 11000 रुपए आज 2013 में प्यास विक्राता 20 रुपए किलो में आज प्यास विक्राए 8 से 10 रुपए किलो में 2013 में सोया बिन विक्राता 6000 रुपए क्विंटल के दरों में आज सोया बिन विक्राए 4500 रुपए क्विंटल के दरों में तो किसान की आई दुगनी हुई है दोग उने से ज़्यादा खट गई है जब हम विकसित भारत का एक स्तंब किसानों को मानते है तो ये मैं कहना चाहूंगा कि जब विकसित भारत की यात्रा होती है दिल्ली में ठंड बहुत है किसी को बताना नहीं पड़ता ठंड बहुत है हम महसूस करते है ठंड बहुत है तो जब विकसित भारत है तो ये बताना क्यों पड़ता है मेरा किसान ये महसूस क्यों नहीं कर पाता कि ये विकसित भारत है मेरी आई दुगनी हुई है और ये मेरी दर्ख्वास्त है कि किसानों के बारे में गंभीरता पूरवक के विचार किया जाए क्योंकि अगर उगाने वाला उगाएगा नहीं तो खाने वाला खाईगा क्या ये सवाल बनता है अंत में महामई राष्ट्रपती जे ने राम मंदिर के निर्मान की बात की और मर्याद पुरुशत्तम प्रभू श्री राम हमारे राम लल्ला जो विराजमान हुए उसके लिए मैं समूचे देश का अभिनंदन करता हूँ और उसी के बारे में कुछ पंक्तिया कहके मैं अपनी वानी को विराम दूँगा अध्यक्ष मोदै जब राम लल्ला की प्रान प्रतिष्ठा की बात आई तो किसी ने कहा बिना कलेश के प्रान प्रतिष्ठा कैसे होगी किसी ने कहा बिना कलश के प्राण प्रतिष्ठा कैसे होगी किसी ने कहा जब चुनाओं ही प्राण हो तो सोचो कौन सी प्रतिष्ठा दाओं पे लगी होगी लोग तो कुछ कहेंगे लोगों का काम है कहना आप जन की बात मत सुनना सिर्फ मन की बात करना फिर भी खुश थे हम, फिर भी खुश थे हम, पांसो साल का सपना जो पूरा हो रहा था, हमारे अंदर का हिंदू भी पूरी तरह से जाग गया था, तो चल पड़े अयुधा की और राम लल्ला की दर्शन की आस लगाए, जो सामने नजारा देखा, वो देख कर डंग रह गए वो तीन मंजिले 452 सीधियां, जै श्री राम का नारा लगाते हुए, हम सीधियां चड़ने लगे, राम लल्ला से क्या गुहार लगाए, ये सोचने लगे, पहली सीधी पर याद आई महंगाई, पहली सीधी पर याद आई महंगाई, दूसरी पर देश में बढ़ती बेरू याद आ रहा था, हर सीधी पर कुछन कुछ याद आ रहा था, कही 15 लाग का जुमला, कही किसानों का आकरोश ता, कही महिला कुष्तिगिरों की वेदना थी, कही साला न दो करोड रोजगारों का वादा था, कही बढ़ती सांप्रदाइक का थी, तो कही चुनिंदा पतियों पर महर्बान हमारी सरकार का चहरा था इस वास्त विक्ताने जन्जोडने बाव इस वास्त विक्ताने जन्जोडना के बाद भी हम अंधभक्तों की तरह चलते गए होश तो तब संभाला जब रामलल्ला के दर्शन हुए हमें नतमस तक देख राम लल्ला मुस्कुराते हुए बोले मैं कल भी था, आज भी हूँ, कल भी रहूँगा जितना इस मंदिर में हूँ, उतना ही तुम्हारे मन में रहूँगा लेकिन याद रखना हमेशा मैंने त्रेता युग में रामराज जलाया था तुम कलियुग में जीते हो जहां समविधान ने गणराज जलाया है धर्म समाज का किनारा जरूर है लेकिन देश एक बहती धारा है किनारे को धारा के बीच में लाया तो प्रवा अड़ जाता है प्रगती के पच से हड़ जाता है इसलिए धर्म का ठेकेदार नहीं पहरेदार बनना चाहिए इसलिए धर्म का ठेकेदार नहीं पहरेदार बनना चाहिए तुम रहो न रहो वो रहे न रहे ये देश रहना चाहिए देश का समविधान रहना चाहिए देश का लोकतंत्र रहना चाहिए ये देश देश रहना चाहिए जैहिन धन्यवाद